हाँ तो बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। एक बार फिर से हम लोग कोशिश करेंगे कि आज फिर से हम आपको सिखाएं कि 10 मिनट में चार सवाल जो है NEET के कहाँ से कैसे आप करेंगे। तो वनस्पति विज्ञान हम लोग का जो टॉपिक है आज का, उनमें से पहला सवाल देखिए अनुवांशिकता से ही। तो सवाल हमारा ये है कि न्यूक्लिक अम्लों में नाइट्रोजनी क्षारों के किस एक जोड़े को उसके आगे दी गई श्रेणी के संग श्रेणी के संग गलत मिलाया गया है, गलत मिलाया गया है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे ध्यान दिया है guanine adenine purine, adenine thymine purine, thymine uracil pyrimidine और यूरेसिल साइटोसिन पिरिमिडिन। तो आइए देखते हैं साहब क्या होता है। तो हमारे दो तरीके के नाइट्रोजन क्षार होते हैं, एक होता है प्यूरिन और एक होता है पायरिमिडिन। ठीक है, अब ये जो दो होते हैं इनमें से प्यूरिन कौन कौन सा है, एडेनिन और ग्वानिन, और पायरिमिडिन कौन से हैं, साइटोसिन, थायमिन और यूरेसिल, ये है। तो अब यहां पे दिया हुआ है गलत कौन से हैं, तो देखो जरा, ग्वानिन एडेनिन प्यूरिन है, सही बात है, बिल्कुल सही बात है, तो ये आंसर नहीं होगा। अब एडेनिन थायमिन प्यूरिन है, एडेनिन थायमिन प्यूरिन नहीं है, तो क्योंकि ये प्यूरिन नहीं है तो ये गलत हुआ। अगला देखते हैं, थायमिन यूरेसिल पायरिमिडिन है, बिल्कुल सही है, देखिए थायमिन यूरेसिल है, और यूरेसिल साइटोसिन पायरिमिडिन है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो सवाल क्या पूछा था, सवाल पूछा था कौन सा गलत है। जब कौन सा गलत है पूछ रहे हैं तो जवाब क्या होगा, ये वाला। ठीक है, तो ये जवाब आपका है कि कौन सा आपका जो युग्म है वो गलत है। ठीक है, आगे बढ़े। डीएनए के दो पूरक न्यूक्लियोटाइड, क्योंकि डीएनए में क्या होता है, दो धागे होते हैं, तो दो धागे हैं, दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं, एक पांच से तीन, एक तीन से पांच। ठीक है, तो दो पूरक धागों का बना होता है। यदि एक न्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला का क्रम ये है तो दूसरे का श्रृंखला का क्रम क्या होगा। अब इन्होंने कहा है दोनों पूरक हैं, ठीक है, एक की श्रृंखला का क्रम है A G C T T C G A, ठीक है, तो अगर एक का क्रम ये है तो दूसरा इससे उल्टा होगा, ठीक। अब आपको याद होगा, आपने पढ़ रखा है एक नाम चारगाफ का नियम। क्या था चारगाफ का नियम? कि एडेनिन जो है वो थायमिन और ग्वानिन साइटोसिन के संग क्या करता है, बंध बनाता है, एक दो हाइड्रोजन बॉन्ड, एक तीन हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इसका मतलब है कि ए का उल्टा क्या लगेगा, टी, जी का उल्टा क्या होगा, सी, सी का उल्टा जी, टी का उल्टा ए, ए का उल्टा टी था तो टी का उल्टा ए, यहां भी ए, अब सी का उल्टा जी, और जब जी है तो उल्टा सी, ए का उल्टा टी। तो ये हमारा आंसर है। तो देखिए कहां पे लिखा हुआ है ये T C G A A G C T, ये सी वाला, ये आंसर है हमारा। ठीक है, आगे बढ़े तो अगला सवाल देखते हैं भाई कौन सा है। बायोलॉजी में इसी तरीके से सवाल करते रहिए, थोड़ी सी स्पीड बायोलॉजी हमारी मेंटेन करती है और इसीलिए सिलेक्शन में जो बायोलॉजी का रोल होता है वो यही होता है कि स्पीड आपको दे देता है, है ना। तो अगला सवाल देखते हैं, यदि डीएनए की कोडॉन ATG, ATG और ATG हैं। अच्छा भाई, आपने पढ़ रखा है, क्या पढ़ रखा है? जेनेटिक कोड में आपने पढ़ा है कि कोई भी अनुवांशिक कोड जो होते हैं उसमें तीन नाइट्रोजन क्षार होते हैं। तो यहां पे आपको जो तीन तीन के क्रम में लिखा हुआ है, किस क्रम में लिखा है? ATG, ATG और ATG। अब इन्होंने कहा है यदि एक साइटोसिन क्षार को आरंभ में ही जोड़ दें, यानी यहां पे हमने कहा है एक साइटोसिन को हमने छोड़ जोड़ दिया। अगर आपको याद हो तो ये कुछ कुछ किस तरीके से दिख रहा है, आपने पढ़ रखा एक नाम है फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन, ये कहीं ना कहीं उत्परिवर्तन का एक उदाहरण हो रहा है। तो हमने एक साइटोसिन को जोड़ दिया तो क्या व्यवस्था बनेगी, आपको याद है क्योंकि ये जेनेटिक कोड तीन नाइट्रोजन क्षारों का समूह होता है। तो अगर हम एक समूह ऐड कर रहे हैं, एक नाइट्रोजन क्षार जोड़ रहे हैं, तो इसका मतलब सी यहां आ गया, तो ये ए टी यहां आ गया। बात समझिएगा, ये जी वाला कहां चला गया, क्योंकि जुड़े तो तीन ही है, तीन में एक ये हो गया तो दो ये हो गए, जी अगले में जुड़ गया, यानी अगला बन गया जी ए टी, और फिर एक बार बन गया जी ए टी, और जी रह गया अकेला। ये जवाब है। तो देखिए कहाँ दिख रहा है, ये भी तीसरे नंबर पे यहाँ पे दिख रहा है, G A T cat gat gat G, यही दिख रहा है। तो जवाब होगा इसका ये वाला पाथ। बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ा जाए, है ना। तीन सवाल देखिए हो गए आपके इतनी जल्दी, लेकिन चौथा सवाल थोड़ा सा लंबा है अभी, है ना। चौथा सवाल क्या है भाई देखते हैं। चौथा सवाल है कि एक जीन पर न्यूक्लियोटाइड का क्रम क्या दिया हुआ है, three A A A C T G C G C G A T A five. Transcription के पश्चात, ट्रांसक्रिप्शन यानी डीएनए से क्या बन रहा है, आरएनए बन रहा है। तो ट्रांसक्रिप्शन के पश्चात इसके विपरीत एमआरएनए का निर्माण होगा, बिल्कुल होता है, ट्रांसक्रिप्शन के बाद एमआरएनए का निर्माण होता है। तो उस एमआरएनए की कोडिंग बतानी है कि क्या है, क्या एमआरएनए बनेगा और क्या है, और जुड़ने वाले एंटीकोडॉन में क्षारों का क्रम क्या होगा। अच्छा, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ एमआरएनए, एमआरएनए के अगेंस्ट में जो एंटीकोडॉन होंगे किसके ऊपर, टीआरएनए के ऊपर। आपको याद होगा ट्रांसलेशन के समय, ट्रांसलेशन मतलब अनुवादन, अनुवादन के समय एमआरएनए के ऊपर टीआरएनए आके जुड़ता है किससे, एंटीकोडॉन से। तो वो एंटीकोडॉन का क्रम भी पूछ रहा है। दो चीजें यहां पे पूछ रहा है, याद रखिएगा, डीएनए से एमआरएनए कौन सा बनेगा पहली बात, और दूसरा एमआरएनए के ऊपर टीआरएनए के एंटीकोडॉन कौन से होंगे। तो दो चीजें एक संग पूछ रहा है। आइए देखते हैं क्या होगा। तो हमारा जो क्रम है वो है A A A T G C G C G और ए टी ए, ठीक है।
तो इसके आप कह रहे हैं अनुपात में इससे जो आरएनए बनेगा वो कौन सा बनेगा? ए के उल्टे में क्या बनेगा? यू। याद रखिए आरएनए में थायमिन नहीं मिलता है, यूरेसिल मिलता है। तो ए के अगेंस्ट में टी नहीं आएगा, यहां पे आएगा यू। तो यू यू यू, यहां टी है तो यहां क्या आएगा? ए। जी का उल्टा सी, सी का उल्टा जी, फिर एक बार सी जी सी, ए का उल्टा यू, टी का उल्टा ए, यहां पे आ गया यू। ये बन गया आपका क्या? आरएनए। आरएनए जो बना वो ये बना, और ये फाइव टू थ्री होगा क्योंकि आरएनए फाइव टू थ्री बनता है। तो देखिए जवाब कहीं पे ये वाला मिल रहा है, मैच कर रहा है। वैसे क्या जवाब ये वाला मैच कर रहा है? देखिए यहाँ पे तो यू ए यू है, नहीं होगा। यू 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 है लेकिन ए सी सी है, यहाँ ए सी जी है, ये भी नहीं होगा। यू ए यू है, ये भी नहीं होगा। जवाब तो ये वाला आपको ऐसे ही पता लग गया, ये वाला है, लेकिन आगे भी तो करना है। तो अभी हमें एंटीकोडॉन की जो कोडिंग बतानी है, तो एंटीकोडॉन की कोडिंग क्या होगी? ठीक इससे उल्टी। अब ठीक इससे उल्टे का मतलब क्या हुआ? ठीक उससे उल्टे का मतलब क्या हुआ? यू के विपरीत में क्या आएगा? ए। तो यू के विपरीत में क्या आएगा? ए आया। यहां पे भी ए और यहां पे भी ए, ठीक है। तो यू के विपरीत में आ गया ए, क्योंकि ए के संग यू या यू के संग ए जुड़ता है। तो जहां कहीं भी हमें यू दिख रहे हैं या ए दिख रहा है उसका उल्टा आप कर दो। तो यहां पे क्या होगा? यू। यहां पे और कहीं दिख रहा है, ये दिख रहा है ए और ए, और यहां ए है तो यहां यू। ठीक है साहब, कोई दिक्कत इतनी बात में? आगे बढ़े। अब क्या है? सी का उल्टा जी, जी का उल्टा सी। तो यहां पे क्या होगा? अगर यहां सी है तो यहां जी, और यहां जी है तो यहां सी, ऐसे ही यहां जी है और यहां सी है। तो इस तरीके से ये आपकी कोडिंग बन गई किसकी? एंटीकोडॉन की। याद रखिएगा एमआरएनए जो होता है, मान लीजिए ये अगर हमारा एमआरएनए है, ये लिखा है ए ए ए, तो यहाँ पे जो टीआरएनए आके लटकेगा, क्योंकि टीआरएनए का चित्र कुछ ऐसा होता है, ये आपको याद होगा, टीआरएनए का डायग्राम होता है, तो इसमें नीचे अमीनो एसिड जुड़े होते हैं। तो यहाँ पे जो कोडिंग लिखी होगी टीआरएनए के ऊपर वो क्या होगी? यहाँ पे अगर हम ए ए ए लिख दे रहे हैं, अगर मान लेते ए ए लिख दे रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा? यू यू ठीक उल्टा वाला, ठीक है, जो भी यहाँ पे लिखा है उसका ठीक उल्टा आप कहते हैं एंटीकोडॉन पे लिखा होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप कह रहे हैं ये हो गया। अब एंटीकोडॉन पे सीक्वेंस क्या होगा? ठीक उल्टा। ठीक उल्टे का मतलब अगर ये पांच से तीन है तो वो क्या होगा? तीन से पांच जाएगा। तो यहां पे क्या होगा? ये तीन से पांच।
तो ये एक रह गया है, हाँ ये तो एक रह गया है भाई, इसे भी तो लिखना जरूरी था। सी का उल्टा जी, तो देखिए ए ए ए ये लिखा है, यू जी सी ये लिखा है, सी जी सी जी ये लिखा है, और फिर ए यू ए ये लिखा है। तो पूरा हो गया, कोडिंग देख लिया आपने। तो इस तरीके से ये हमारा सवाल जो हो गया, ये हमारा आज का चौथा सवाल था, जिसमें हमने कहा कि कैसे डीएनए से पहले आरएनए बनता है, कब बनता है, ट्रांसक्रिप्शन के बाद। ठीक है, यहाँ पे साफ साफ लिखा है ट्रांसक्रिप्शन के बाद आरएनए बनता है। तो वो जो आरएनए बन रहा है उसकी कोडिंग क्या होगी, याद रखिएगा चार गाफ का नियम, ए के विपरीत में टी और अगर आरएनए है तो यू, तो ए का उल्टा टी या यू, या यू का उल्टा ए, जो चाहे कह लें, और सी का उल्टा जी या जी का उल्टा सी। ये बात आपको ध्यान रखनी है, बस इतना दिमाग में बसा लीजिए। इतना अगर आपने दिमाग में बसा लिया तो आपका ये सवाल बहुत आसानी से हो जाएगा। तो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन के, ट्रांसक्रिप्शन के बाद में क्या होगा, ट्रांसलेशन या अनुवादन। तो अनुवादन के बाद कैसे आप कह रहे हैं कि टीआरएनए आके जुड़ेंगे अपने अपने अमीनो एसिड लाके। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ये आपने 10 मिनट में 4 सवाल कर लिए, आगे ऐसे ही हम लोग और मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।